Hello my dear students, आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्विक रिवीजन, जिसमें हम class 10th maths के सारे चैप्टर पढ़ेंगे एक एक करके। हर एक चैप्टर का केवल एक या दो वीडियो होंगे जिसमें हम सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ेंगे, लेकिन आसान शब्दों में। और बोर्ड पेपर को ध्यान देते हुए हम हर एक चैप्टर के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी करेंगे ताकि आपको बोर्ड एग्जाम में अच्छे मार्क्स मिले और आपको बार-बार रिवीजन करने की ज़रूरत ना पड़े अगर आपने मेरे वीडियोस को अच्छी तरीके से समझ लिया है तो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा क्विक रिवीजन में चैप्टर 1 Real Numbers. तो चलिए आप अपना मोबाइल या लैपटॉप लेकर के बैठ जाइए अच्छी तरीके से और साथ में कॉपी पेन भी रखिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं Real Numbers. तो इन Real Numbers आप लोगों ने 9th क्लास में पढ़ा ही होगा रैशनल और Irrational Numbers. तो Real Numbers क्या होते हैं? रैशनल नंबर्स और इरेशनल नंबर के कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं रियल नंबर। और अगर हम रैशनल नंबर की डेफिनेशन देखें तो रैशनल नंबर्स क्या होते हैं? A number in the form of p by q where q does not equal to 0 and p q are co-prime, then it is called rational number. मतलब ऐसे नंबर जिन्हें हम न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर फॉर्म में लिख सकते हैं और जिन, जिसका डिनोमिनेटर 0 ना हो। अगर किसी का डिनोमिनेटर 0 हो गया तो क्या हो जाएगा? नॉट डिफाइंड वैल्यू आएगी। तो डिनोमिनेटर 0 नहीं होना चाहिए, तो उन्हें हम बोलते हैं रैशनल नंबर। और Irrational Numbers क्या होते हैं? Every number of the form root p where p is a prime number is called an irrational number. ऐसे नंबर जिन्हें हम रूट इस वाले सिंबल में लिखते हैं, वो क्यूब रूट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो उन्हें हम बोलते हैं Irrational Numbers. अगर हम बात करें रैशनल की तो अगेन वो फर्दर डिवाइड होते हैं इंटीजर और फ्रैक्शन में। इंटीजर के अंदर आते हैं होल नंबर्स, नेचुरल और नेगेटिव नंबर्स, ठीक है। और फ्रैक्शन के अंदर आते हैं प्रॉपर, इम्प्रॉपर एंड मिक्स्ड, ठीक है। ऐसे ही नेचुरल, अ, नंबर्स के अंदर आते हैं odd, even, prime, composite number, perfect number. तो ये सारे नंबर्स आपको पता ही है, इसलिए हम इन पे ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे। तो चलो हम अपने मेन टॉपिक में आते हैं Real Numbers. तो Real Numbers में क्या है? पहला है हमारा Euclid division lemma. अब Euclid division lemma क्या कहता है? For any given positive integers a and b, there exist unique integers q and r such that a is equal to b q plus r where 0 is less than, uh, less or equal to r is less than b। इसको अगर हम आसान शब्दों में कहें तो Euclid division lemma क्या कहता है कि हमारे पास कोई दो पॉजिटिव इंटीजर्स हैं ए और बी, जब उन्हें हम आपस में डिवाइड करते हैं, जो भी बड़ा या छोटा हो, ठीक है, जो बड़ा नंबर होगा उससे हम ए लेते हैं और जो छो-, छोटा नंबर होगा उसमें से उसे हम बी लेते हैं, ठीक है। तो जब भी हम ए को किससे डिवाइड करते हैं? बी से डिवाइड करते हैं, तो हमें कोई ना कोई रिमाइंडर मिलता है। तो हम उसे इसे इस तरीके से लिखते हैं, A is equal to B Q plus R. अगर हम इसे देखें, अगर आप किसी भी नंबर को डिवाइड करते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने फोर से नाइन को डिवाइड किया तो फोर टू जा एट, नाइन में से एट गया वन, तो मैं नाइन को क्या लिख सकती हूँ? Four into two plus one. तो यहाँ पे फोर आपका बी है, टू आपका क्यू है और वन आपका आर है। ठीक है, तो Euclid division lemma यही है। आई बात समझ में? तो चलो यहाँ पे एग्जाम्पल वन दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? फिफ्टीन और थ्री। तो हमें इसे Euclid division lemma का यूज करके उस फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो इसमें से बड़ा नंबर क्या है? फिफ्टीन, तो हमने उसे ए ले लिया और बी को हमने थ्री ले लिया। अब हम कैसे लिखेंगे? Fifteen is equal to five, three से हम फिफ्टीन को डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम्स में जाएगा? फाइव टाइम्स में, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन। That means are आपको क्या मिला? जीरो। यहाँ पे आर क्या मिल रहा है? जीरो मिल रहा है। आर की कंडीशन क्या हो गई? जीरो। और कहाँ तक आर की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक हो सकती थी? जीरो से लेकर के थ्री तक। थ्री नहीं होगी, जीरो वन टू, मतलब ये वैल्यू हो सकती थी। जो भी डिवाइजर है, यहाँ पे डिवाइजर देखो, यहाँ पे थ्री से अगर आप फिफ्टीन को डिवाइड करोगे तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, जीरो मिला, that is your remainder, और three is your divisor and five is your quotient. तो यहाँ पे फाइव क्या है? क्यू है, फाइव आपका क्यू है और ये आपका बी है और ये आपका आर है। ठीक है, तो आर हमेशा जो भी रिमाइंडर है वो हमेशा डिवाइजर से क्या होता है? छोटा होता है। इसी तरीके से अगर हम एग्जाम्पल टू की बात करें तो इसे हम बी क्यू प्लस आर के फॉर्म में कैसे लिखेंगे? बड़ा नंबर क्या है? ट्वेंटी, तो ट्वेंटी यहाँ पे, और सिक्स से ट्वेंटी को डिवाइड करो तो कितना होगा? यहाँ पे डिवाइड करके देखो, सिक्स थ्री जा एटीन, तो यहाँ पे हम लिखेंगे सिक्स इंटू थ्री और रिमाइंडर क्या बच रहा है? टू बच रहा है। तो आर की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे? टू आ गई। R is equal to two हो गया, बी तो आपका सिक्स है ही और क्यू आपका क्या हो गया? थ्री हो गया। क्लियर है? तो यहाँ पे हमने समझ लिया Euclid division lemma. चलो नेक्स्ट में जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम। अब एल्गोरिथम क्या है यहाँ पे? Euclid division algorithm is a series of well defined steps based on Euclid division lemma. मतलब ये Euclid division एल्गोरिथम जो है Euclid division lemma से ही आया है। जब आप Euclid division lemma का यूज करके कोई भी सीरीज प्रॉपर तरीके से कैलकुलेट करते हो तो उसे बोलते हैं Euclid division algorithm.
इसका स्टेप्स क्या है? Steps for finding HCF of two positive integers by using Euclid division algorithm. Euclid division algorithm use करके हम किस तरीके से HCF निकालते हैं, उनके थ्री स्टेप हैं, step one, step two and step three. पहला स्टेप है, पहले में हम उसमें आ, क्या अप्लाई करेंगे, Euclid division lemma अप्लाई करेंगे। लेमा का मतलब आपको पहले उसमें से कंपेयर करना है कि ए कौन सा है, बी कौन सा है। जो बड़ा वाला नंबर होगा वो ए होगा, जो छोटा होगा वो बी होगा। फिर उसको डिवाइड करना है, सेम तरीका जो भी मैंने बताया, A is equal to B Q plus R के फॉर्म में लेके जाना है, ठीक है। अब स्टेप टू क्या है, अगर आपको आर जीरो मिल जाता है तो आपका HCF वही बी होगा, लेकिन अगर आपको आर जीरो नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, फिर से अगेन जो बी है और जो आर मिला है आपको उन दोनों का HCF निकालो, फिर by using the Euclid division lemma तो आपको मिलेगा HCF। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं question number one. Question number one में क्या है, use Euclid algorithm to find the HCF of 4052 and 12,576। इनके बीच में हमें HCF निकालना है बाय यूजिंग द यूक्लिड, ठीक है, एल्गोरिथम। तो इसमें से बड़ा वाला नंबर क्या है, 12,576। तो यहाँ पे लिखो 12576 is equal to क्या हो गया, ए। जो बड़ा नंबर है वो ए होगा और बी क्या होगा, छोटा वाला नंबर 4052। क्लियर है। अब बड़े वाले नंबर को यहाँ पे रखो 12576। 12576 को 4052 से डिवाइड करो तो क्या मिलेगा, हम डिवाइड करते हैं अभी। तो अगर आप 4052 से 12576 को डिवाइड करोगे तो तीन चौको बारह, थ्री टाइम्स जाएगा, ठीक है। तो वन टू वन फाइव सिक्स मिलेगा, तो थ्री टाइम्स, तो रिमाइंडर क्या हो जाएगा, दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो 420। इस तरीके से करना है। अब यहाँ पे रिमाइंडर तो जीरो नहीं मिला, अब आप क्या करोगे, जो 4052 है उसे इधर लिखोगे 4052, और जो रिमाइंडर है हमारा 420 अब इधर लिखोगे। 420 से 4052 को डिवाइड करो, 420 से किसको डिवाइड करो, 4052 को, तो 429 जा, 9 टाइम्स जाएगा तो कितना हो जाएगा, 3780, ये हो जाएगा। तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, 272। क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, अभी भी हमें रिमाइंडर नहीं मिला तो 420 को इधर लेकर के आएंगे। अब किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 272 से डिवाइड करेंगे, तो 272 1 जा, तो रिमाइंडर क्या होगा, 148। क्लियर है। ऐसे ही अब यहाँ पे रिमाइंडर क्या है, 148 है, अभी भी नहीं हुआ, तो इसको जब तक सॉल्व करते जाएंगे जब तक हमें रिमाइंडर जीरो ना मिल जाए। अब यहाँ पे हो जाएगा 272, is equal to one four eight into one, कितना हो जाएगा रिमाइंडर वन ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पे लिखेंगे वन फोर एट, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा one twenty four into one, और यहाँ पे रिमाइंडर हो जाएगा ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पे लिखेंगे वन ट्वेंटी फोर, तो one twenty four, twenty four five जा वन ट्वेंटी, तो दैट मीन्स फोर, तो यहाँ पे हो गया ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा four into six plus zero, तो यहाँ पे आपको HCF क्या मिला फोर, ठीक है। तो इसी तरीके से हम सिंप्लीफाई करेंगे। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट में क्या है, next use Euclid division algorithm to find HCF of four four one, five six seven and six nine three. अब अभी तक तो टू डिजिट थे, अ, दो ग्रुप्स थे ना, ए और बी। अब यहाँ पे क्या है, थ्री ग्रुप्स हैं, ए बी सी। अगर अब थ्री ग्रुप्स हैं तो कैसे करेंगे, इसे अगेन टू टू ग्रुप्स में पार्ट, अ, इसका निकाल के हम HCF निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए HCF, पहले हम क्या लिखेंगे, यूजिंग यहाँ पे लेट पी इक्वल टू, सबसे बड़ा नंबर हमने उसे पी ले लिया सिक्स नाइन थ्री, एंड जो छोटा नंबर है सिक्स नाइन थ्री के बाद वो है फाइव सिक्स सेवन, उसको हमने ले लिया क्यू ले लिया। अब यूजिंग Euclid division lemma हम क्या अप्लाई कर रहे हैं, यूक्लिड, क्योंकि यहाँ पे दिखा, लिखा हुआ है ना Euclid division lemma. तो पी इज इक्वल टू क्या हो गया, क्यू एम प्लस आर। ये तो पता है क्यों होगा, अभी हमने सिखाया था डिवाइड करेंगे तो P is equal to Q M plus R. अब यहाँ पे जो बड़ा वाला वैल्यू है सिक्स नाइन थ्री इधर लिखा, छोटा वाला वैल्यू फाइव सेवन सिक्स से सिक्स नाइन थ्री को डिवाइड करेंगे तो रि-, अ, वन टाइम्स में जाएगा तो रिमाइंडर मिलेगा वन ट्वेंटी सिक्स। अब हम क्या करेंगे, जो ये फाइव सेवन सिक्स है इधर लिखेंगे, ठीक है, तो five seven six is equal to one twenty six, सब रिमाइंडर इधर लिखेंगे। वन ट्वेंटी सिक्स से फाइव सेवन सिक्स को डिवाइड करो तो फोर टाइम्स जाएगा, तो रिमाइंडर क्या मिलेगा सिक्सटी थ्री। अब सिक्सटी यहाँ पे वन ट्वेंटी सिक्स लिखेंगे और यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटी थ्री, और सिक्सटी थ्री के टेबल में वन ट्वेंटी सिक्स आता है, कितनी बार में आता है, टू टाइम्स में आता है, तो रिमाइंडर हो गया जीरो। तो आपको HCF क्या मिला, सो HCF six nine three five seven six का HCF हो गया आपका सिक्सटी थ्री। नाउ अब हमें फिर से और सॉल्व करना है, अभी हमने HCF इन दोनों का निकाला है, ठीक है, तो क्या मिला sixty three. Further Taking 441 and HCF 63। अब इन दोनों का जो हमारा HCF आया और जो 441 बचा हुआ है उसको हम उसको दोनों को मिला के HCF निकालेंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं यूजिंग Euclid's lemma, इसको हम लिखेंगे C is equal to D M plus R. Clear है? यहाँ पे अब यहाँ पे हमने क्यू एम प्लस आर लिया था, इसलिए हमने यहाँ पे C is equal to D M plus R हो गया। अब इसमें से सी कौन सा होगा? ऑब्वियसली बड़ा वाला नंबर होगा 441, और डी क्या होगा? 63 होगा, और M you need to find 63 से 441 को डिवाइड करो तो कितने टाइम्स में जाएगा? छः, सात की गई 7 टाइम्स में जाएगा, तो रिमाइंडर हो गया 0। तो सो HCF, HCF क्या हो गया किसका? 441 फाइव से, अ, फाइव सिक्स सेवन, क्योंकि अब हम आपको होल लिखना है, 5 6 7 और 6 9 3 का HCF हो गया। यहाँ पे क्या होगा? 63, जो बी वैल्यू होती है that is your HCF 63। Clear है? इस तरीके से हम सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब किस तरीके से क्वेश्चंस पूछा जा सकता है इसमें? Using Euclid division lemma to prove mathematical relationship. जो हमारा Euclid division lemma है उसका यूज करके अगर हमें कुछ मैथमेटिकल स्टेटमेंट प्रूव और डिस्प्रूव करने के लिए आ जाए तो कैसे करेंगे। अब क्वेश्चन क्या है? Write whether every positive integer can be, can be the form of four Q plus two where Q is an integer. हमें बोला जा रहा है क्या सारे positive integer four Q plus two के फॉर्म में होते हैं, और क्या दिया हुआ है where Q is an integer, और क्यू आपका क्या है इंटीजर दिया हुआ है। तो आपको कैसे लिखना है सॉल्यूशन? पहले लिखोगे नो। अब नो क्यों होता है? अब इसका देखो यहाँ पे हमें पता है by using Euclid division lemma हमें पता है कि dividend, dividend is equal to क्या होता है, divise, uh, divisor, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, यही होता है ना। अब according to, according to Euclid's division lemma A is equal to क्या होता है, बी क्यू प्लस आर होता है। और यहाँ पे आपके पास क्या दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, फोर क्यू प्लस टू। आपको क्या दिया हुआ है, फोर क्यू प्लस टू। तो दैट मीन्स बी की वैल्यू क्या हो गई, फोर हो गई। क्लियर है। और आर की वैल्यू क्या क्या हो सकती थी, यहाँ पे टू दिया हुआ है, बट बाया कंडीशन आपको पता है ना आर की वैल्यू क्या होगी, जीरो से लेकर के बी तक रहती है। तो आर की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी, वन होगी, टू होगी और थ्री होगी। R is less than four, divisor से छोटा होगा ना। सो वी गेट, हमें क्या मिलेगा, अगर हम इसे ए में रखते हैं तो क्या मिलेगा, फोर क्यू, या तो वी गेट फोर क्यू। अगर आर की वैल्यू जीरो होती है तो क्या मिलेगा, फोर क्यू मिलेगा, और अगर वन होती है तो क्या मिलेगा, फोर क्यू प्लस वन मिलेगा। अगर टू होगा तो फोर क्यू प्लस टू, और अगर थ्री होगा तो फोर क्यू प्लस थ्री। लेकिन हमें क्या दिया हुआ है, write whether every positive integer can be form of four Q plus two. कहा जा रहा है कि सारे positive integer four Q plus two होते हैं, तो ऐसा नहीं है। आपको क्या क्या मिला, फोर क्यू मिला, फोर क्यू प्लस वन मिला और फोर क्यू प्लस थ्री मिला। तो आंसर इसलिए हमने लिखा नो, क्योंकि every positive integer can not be the only in the form of four Q plus two. Clear है? तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट में क्या दिया हुआ है, the product of three consecutive positive integer is divisible by six. Is the statement true और फॉल्स, जस्टिफाई योर आंसर। आपको ये बताना है कि अगर हम तीन कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर्स को मल्टीप्लाई करें तो वो सिक्स से डिविजिबल होता है कि नहीं। ये तो बहुत ही आसान है। तो इसका आंसर है ट्रू। क्यों है true? Three consecutive positive integers कौन कौन से हैं, N, N plus one, N plus two. अगर आप एन क्या ले लेते हैं, इवन नंबर ले लेते हैं, पहले हम ले लेते हैं इवन। अगर आपका एन क्या हो, इवन हो, तो क्या होगा, two, two plus one, two plus two, इन सबका मल्टीप्लाई करो तो क्या हो जाएगा, टू और वन थ्री और टू और टू फोर, तो तीन छः चौ कितना हो गया, सिक्स फोर जा twenty four. Twenty four is divisible by six, twenty four is divisible by six. और अगर हम एन इज इक्वल टू क्या लेते, थ्री लेते हैं, तो क्या होता, three, three plus one, three plus two, तो थ्री फोर और ये क्या हो जाता, थ्री टू फाइव, ये हो जाता सिक्सटी। तो sixty is also divisible by six, ये भी डिविजिबल हो रहा है ना सिक्स से। तो इसका मतलब ये है कि प्रोडक्ट ऑफ थ्री कॉन्जिक्यूटिव, कोई से भी थ्री कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो वो ऑलवेज सिक्स से डिविजिबल होगा। क्लियर है? तो इसलिए हम इसका इस-, अ, लिखेंगे ट्रू। चलो अब किस तरीके से क्वेश्चंस आ सकते हैं, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। So that the square of any odd integer is of the form of four Q plus one For some integer q. हमें बोला जा रहा है कि हमारे पास कोई और इंटीजर है, ठीक है, अगर हम उसका स्क्वायर करेंगे तो भी वो फोर क्यू प्लस वन के फॉर्म में होगा। क्लियर है? क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहले हमें क्वेश्चन समझना बहुत जरूरी है। तो चलो हम इसे सॉल्व करते हैं। तो कैसे लिखेंगे, लेट, अभी यहाँ पे फोर क्यू प्लस वन है तो हम क्यू और आर नहीं ले सकते, कोई, अ, अदर अल्फ़ाबेट्स लेंगे। तो let C be any odd integer, हमें बोला गया है ना so that the square of any odd integer, तो पहले हम ऑड इंटीजर ले लेते हैं। ऑड इंटीजर, ऑड इंटीजर हमारा सी हो गया। एंड डी जो डिवाइजर है वो क्या है, फोर है। क्यों फोर है? देखो क्या होता है, अ, Euclid division lemma में A is equal to B Q plus R, तो बी, बी क्या है, फोर है, तो यहाँ पे डी आपका फोर है। क्लियर है, आ रही है बात समझ में? और सी आपका ए है। Now using, using Euclid's algorithm, algorithm किया तो सी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर एम प्लस आर। ठीक है, आ रही है बात समझ में? एंड आर की वैल्यू क्या होगी, जीरो से लेकर के कहाँ तक जाएगी, थ्री तक जाएगी। Zero one two three, as zero is less or equal to R is less than four. तो सी इसलिए therefore C is equal to क्या क्या हो जाएगा, फोर एम होगा, या तो होगा फोर एम प्लस वन, या तो होगा फोर एम प्लस टू, या तो होगा four M plus three. So अब लेकिन हमारे पास क्या दिया हुआ है, so that the square of any odd integer, तो जो भी हमारे पास इवन है वो हटा देंगे, ठीक है, इवन वाले नंबर्स को हटा देंगे, हमें सी ऑड चाहिए। तो सी कैन नॉट बी क्या नहीं हो सकती, फोर एम और क्या नहीं हो सकता, फोर एम और फोर एम प्लस टू। क्यों? As they are even, as they are क्या है, इवन है। यहाँ तक समझ में आया, इवन इंटीजर है। अब नाउ हमें क्या बोला जा रहा है, so that the square of, square करना है, square of any odd integer is the form of, अब जो भी हमारा वैल्यू है, जो रेस्ट ऑफ देम बचे हैं उनका स्क्वायर करें, और स्क्वायर करने के बाद क्या हमें फोर क्यू प्लस वन के फॉर्म में मिलता है, अगर मिलता है तो यस ये सही है और हमें यही तो दिखाना है। तो हमारा पहला, अब हम कौन कौन सा लेंगे, फोर एम प्लस वन लेंगे, एक ये इसका निकालेंगे और इसका निकालेंगे। तो हमने लिया फोर एम प्लस वन, इसका स्क्वायर निकाला तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला, तो यहाँ पे हो जाएगा फोर का square sixteen M square और क्या होता है टू ए बी, तो दैट मीन्स फोर टू जा एट एम प्लस वन। यहाँ तक समझ में आया। अब यहाँ से हम, हमें किसमें four M plus, uh, four Q plus one के फॉर्म में लेके जाना है, तो हम यहाँ से लेंगे फोर कॉमन, तो यहाँ पे हो जाएगा four m square, four to जा एट, और यहाँ पे वन को अकेला छोड़ देते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा four Q plus one. क्यों हो गया, where Q is equal to four m square plus two m. ठीक है, तो पहला वाला ये हो गया। इस तरीके से ये सारे स्टेप्स हैं, इस तरीके से लिखा जाता है। अब दूसरे स्टेप में आते हैं फोर एम प्लस थ्री में। फोर एम प्लस थ्री इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन एम स्क्वायर और फोर थ्री जा, अ, चार तीन बारह दूनी चौबीस, ट्वेंटी फोर एम और यहाँ पे थ्री थ्री जा नाइन। अब देखो इसको और कैसे लिखेंगे हम, sixteen m square twenty four m को ऐसे नहीं देते हैं, नाइन को हम लिख देते हैं एट प्लस वन। ऐसा क्यों, क्योंकि हमें फोर क्यू प्लस वन के फॉर्म में लाना है। अब यहाँ से हमने फोर कॉमन ले लिया तो ये हो जाएगा फोर एम स्क्वायर, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स एम और यहाँ पे हो जाएगा टू प्लस वन। तो ये हो गया four Q plus one, Q where four m square plus six m plus two is equal to Q. Clear है, क्योंकि हमें ऐसे क्वेश्चंस को यही तरीका, इसी तरीके से किया जाता है। यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, फोर क्यू प्लस वन की जगह भी कोई भी वैल्यू दे सकती है, लेकिन तरीका यही है। तो पहले आप उनका नाम ले लो, क्या बोला जा रहा था, so that the square of any odd integer. तो पहले हमने लिख लिया कि सी हमारा ऑड इंटीजर है और फोर क्यू प्लस वन से हमें ये पता चल गया कि हमारी डी की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, फिर यूक्लिड एल्गोरिथम से हमने उसे ब्रेक कर लिया तो हमें आर की वैल्यू पता चल गई कि भाई आर की वैल्यू जीरो से लेकर के वन टू थ्री है। फिर हमारे पास दिया है कि सी ऑड है, तो हमने जितने भी इवन नंबर्स हैं उन्हें हटा दिया। अब हम सिर्फ ऑड में ही स्क्वायर अप्लाई कर रहे हैं, हमने उस, उनमें स्क्वायर कर दिया। स्क्वायर करने के बाद हमारा मेन मोटिव होता है जो भी हमारे क्वेश्चन में दिया है फोर क्यू प्लस वन, तो फोर कॉमन लेके जो भी भाग बचेगा वो हमारा क्यू हो जाएगा। ठीक है, तो ये तरीके होते हैं इनको सॉल्व करने के। समझ में आया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट में क्या दिया हुआ है आपका चैप्टर में ही, the fundamental theorem of arithmetic. अब नेक्स्ट टॉपिक है आपके ही चैप्टर में the fundamental theorem of arithmetic. तो इसमें क्या है, fundamental theorem of arithmetic states that every composite number can be uniquely expressed factorised as a product of primes apart from the order in which the prime factors occurs. जितने भी हमारे Composite Numbers हैं हम उनका प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल सकते हैं। तो चलो यहाँ पे हम वन टू सिक्स जीरो का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालते हैं। तो क्या होगा, यूनिट डिजिट जीरो है तो टू के टेबल में जाएगा, टू सिक्स जा और टू थ्री जा, ये हो गया। फिर टू से डिवाइड करो, दो एक में दो, दो पंचे दस, फिर यहाँ पे थ्री वन फाइव है तो थ्री से डिवाइड करो, तीन एक में तीन, तीन पचे पंद्रह, फिर थ्री से डिवाइड करो, तीन त्रिकाई नौ, तीन पचे पंद्रह, और ये थ्री है तो किसके टेबल में जाएगा, फाइव से, तो फाइव सेवन जा, और यहाँ पे ये सेवन है तो सेवन वन जा। तो इसके प्राइम फैक्टर्स क्या हो गए, वन टू सिक्स जीरो के two into two, three into three, five into seven. आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो, two square, three square, five और सेवन, ये इनके प्राइम फैक्टर्स हैं। अब कई बार ऐसा होता है, आपने छोटे में भी पढ़ा है कि आप प्राइम फैक्टराइजेशन के थ्रू आप HCF और LCM निकालते थे, तो यहाँ पे एक और फॉर्मूला बनता है HCF और LCM, दो नंबर्स का अगर आप HCF निकाल रहे हो, उनका LCM निकाल रहे हो, अगर तुमने HCF और LCM को मल्टीप्लाई कर दिया तो you will get product of the two numbers. HCF into LCM is equal to product of two given numbers. Clear है? अब इनके ऊपर क्वेश्चंस कैसे आते हैं, क्वेश्चन क्या है यहाँ पे देखो, the, uh, numbers five to five and three thousand are both divisible only by three, five, fifteen, twenty five and seventy five. What is the HCF of, justify your answer. बहुत इजी क्वेश्चन है, कुछ भी हार्ड नहीं है। यहाँ पे देखो आपके पास कॉमन फैक्टर्स दे रखा है, तो यहाँ पे देखो हाईएस्ट, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा, highest common factors out of three five fifteen, three five fifteen twenty five, three five fifteen twenty five and seventy five में क्या होगा, सेवेंटी फाइव होगा, सबसे बड़ा वही है ना। तो HCF क्या हो गया, बहुत ईजी है, इस तरह से ही पता चल गया कि HCF हो गया थ्री थाउजेंड फाइव ट्वेंटी फाइव का सेवेंटी फाइव। अब बोला जा रहा है जस्टिफाई, हमें जस्टिफिकेशन देना है कि भाई यही क्यों है जस्टिफिकेशन। तो फाइव ट्वेंटी फाइव का तुम प्राइम फैक्टराइजेशन निकालो, जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन फाइव ट्वेंटी फाइव का निकालेंगे तो क्या मिलेगा, five into five into three into seven. तो फाइव दैट मीन्स आपका क्या हो जाएगा, three into five square into seven, ये है फाइव ट्वेंटी फाइव का। और अगर आप थ्री थाउजेंड का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालने जाओगे तो क्या मिलेगा, two raise to three, three raise to one और फाइव रेस टू थ्री। अब आपको चाहिए HCF चाहिए था ना फाइव ट्वेंटी फाइव और थ्री थाउजेंड का, तो कॉमन नंबर्स कौन कौन से हैं दोनों में, एक तो थ्री है, और दूसरा इसमें फाइव टू टाइम्स है और इसमें फाइव थ्री टाइम्स है, तो दैट मीन्स हम फाइव टू टाइम्स लेंगे। और क्या है, बस इतना ही है। तो फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा, twenty five, twenty five three जा सेवेंटी फाइव, तो सेवेंटी फाइव आपका आंसर हो गया। तो इस तरीके से हम सिंप्लीफाई करेंगे, बहुत इजी तरीका है। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं। अब सेवन क्या है, क्या क्वेश्चन है, explain why three into five into seven plus seven is a composite number. तो हमें ये बताना है कि ये कंपोजिट नंबर है तो क्यों है। तो Composite Numbers क्या होते हैं, जितने भी आपके पास नंबर्स हैं, नेचुरल नंबर्स हैं, उनसे Prime Numbers निकाल दो, जो भी रेस्ट ऑफ देम बचेगा वो कंपोजिट नंबर होगा। तो स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर क्या है, फोर है, ठीक है। तो चलो यहाँ पे हम क्या करते हैं, three into five into seven plus seven है, देखो दोनों तरफ सेवन तो सेवन कॉमन ले लिया, तो बचा कितना, थ्री इंटू फाइव और यहाँ पे हो गया वन। अब सेवन थ्री फाइव जा फिफ्टीन प्लस वन, तो यहाँ पे सेवन इंटू सिक्सटीन। अब हम सिक्सटीन को ऐसा लिख सकते हैं, seven into two into two, यहाँ पे two into two, prime factorization के फॉर्म में लिख दिया हमने यहाँ पे इनको, और ब्रेक कर दिया ना, देखो two into two into two factors कर लिए, तो it have factors, so that means it is a composite number. तो ये कंपोजिट नंबर है, क्लियर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन और किस तरीके से पूछे जा सकते हैं, so that twelve raise to one, uh, n can not end with the digit zero और five for any natural number n. कहा जा रहा है कि अगर हमने एन की वैल्यू कोई भी रखते हैं, आप कोई भी नेचुरल नंबर लेते हैं, ट्वेल्व की पावर वन, ट्वेल्व की पावर टू, तो कभी भी जीरो और फाइव पे ख़त्म नहीं होगी, हमें ये प्रूफ करना है। तो कैसे करेंगे हम इसे proof, twelve raise to n is equal to twelve का हम प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल लेते हैं, तो, अ, सिक्स इंटू टू ट्वेल्व होता है, तो फोर इंटू टू यहाँ पे हमने फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, तो two into two into three ये हो गया एन। हम इसको लिख देंगे टू स्क्वायर और थ्री की पावर वन और एन, तो इसको हम लिख सकते हैं टू की power two n by exponent rule, ये हो गया, ठीक है, टू की पावर टू एन और थ्री की पावर एन। यहाँ से हमें क्या मिल रहा है, क्या यहाँ पे फाइव कहीं पे फैक्टर मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, तो हमें ऐसे लिखना पड़ेगा twelve raise to n does not have five as its factor, so twelve raised to n can never end with five and zero. अगर किसी का फैक्टर में फाइव आता है, ठीक है, और या तो क्या आता है, जीरो आता है फैक्टर्स में, तभी वो एंड होगा विथ फाइव और जीरो, ठीक है। फैक्टर में अगर फाइव आएगा, जीरो मतलब, अ, टेन होता तो टेन, टेन, अ, टू फाइव या टेन ही होता है। तो अगर, अ, फैक्टर्स में अगर फाइव है तो ही वो एंड होगा फाइव या तो जीरो पे। क्लियर है? लेकिन यहाँ पे टू और थ्री है फैक्टर्स, तो ये कभी भी एंड जीरो और फाइव में नहीं होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अब क्या है हमारे पास? इरेशनल नंबर। इरेशनल नंबर पढ़ना है तो Irrational Numbers क्या है? Every number of the form of root p where p is a prime number is called an irrational number. For example root two, root three, root eleven, root seven, ये these are the irrational number. अब कोई किसी ने बोला कि अरे मैम ने तो यहाँ पे पी प्राइम नंबर लिखा है, लेकिन यहाँ पे तो सिक्स लिख दिया, सिक्स तो प्राइम नंबर नहीं है। तो बेटा यहाँ पे इरेशनल नंबर समझाने का मतलब ये है कि जो भी रूट के अंदर वैल्यू होगी वो परफेक्ट स्क्वायर रूट या परफेक्ट क्यूब रूट नहीं होनी चाहिए। क्लियर है? तो उसे हम बोलते हैं इरेशनल नंबर। समझ में आया? तो चलो यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है proof that root three plus root five is irrational. हमें बताना है कि रूट थ्री और रूट फाइव क्या है, इरेशनल है। तो इरेशनल करने के लिए हम इसमें अप्लाई करेंगे कॉन्ट्राडिक्ट मेथड, मतलब इसका कॉन्वर्स मेथड यूज करेंगे। ठीक है, तो चलो let us assume, let us consider, consider root three plus root five is a rational number. ठीक है, अगर ये रैशनल नंबर है, हमने ऐसा अज्यूम किया, इसका कॉन्ट्राडिक्ट इरेशनल है, लेकिन हमने इसको कहा कि ये रैशनल है। अगर ये रैशनल है तो रैशनल की डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली ये पी बाई क्यू के साथ इक्वल होगी। Root three plus root five equal to x, हमने एक्स ले लिया। अब इसके नीचे तुम वन भी ले सकते हो या ए बाई बी भी ले सकते हैं, हमने यहाँ पे वन ले लिया, मतलब पी बाई क्यू के फॉर्म में है। अब हमने क्या किया, root five is equal to x minus root three, ये क्या, अब हम क्या करेंगे, स्क्वायरिंग दी बोथ साइड करेंगे, स्क्वायरिंग दी बोथ साइड। तो हमने अगर दोनों तरफ स्क्वायर किया तो क्या मिला, एक्स माइनस, आपको यही मेथड अप्लाई करना है, या तो आप p by q equal to में लिखो या तो कोई पी बस भी लिखोगे तो भी चलेगा। फिर क्या करना है, squaring the both side. Root five का स्क्वायर किया तो फाइव, ए माइनस बी का होल स्क्वायर यहाँ पे लगाएँगे तो a square minus two a b plus b square, तो यहाँ पे हो गया minus two a B plus b square that is your three. अब हम इसको और फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो फाइव प्लस थ्री को इधर लेके आ जाओ माइनस थ्री, तो क्या हो गया x square minus two x root three. तो यहाँ पे हो गया टू और एक्स स्क्वायर इधर आ गया तो क्या हो गया माइनस एक्स स्क्वायर और यहाँ पे हो गया minus two x root three. अगर हम दोनों तरफ माइनस कॉमन ले लें, क्या करें, दोनों तरफ माइनस कॉमन ले लें तो ये ऐसा हो जाएगा x square minus two is equal to two x root three. Clear है? अब हम इसको ऐसा लिख सकते हैं x square minus two divided by two x is equal to root three. अब यहाँ पे हम देख रहे हैं जो ये एक एल एच एस है और दूसरा क्या है आर एच एस है। आर एच एस क्या है आपका इरेशनल है और ये क्या है आपका देखने से रैशनल है, ठीक है। तो L H S does not equal to R H S, जो हमने एज्यूम किया था कि वो क्या होना चाहिए, रैशनल होना चाहिए, तो कॉन्ट्राडिक्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इरेशनल हो गया। इसका आप दूसरा तरीका ये भी लिख सकते हो कि जो एल एच एस है x square minus two x upon two x, according to definition क्या होता है रैशनल नंबर की definition, a number in the form of p by q, लेकिन देखो यहाँ पे पी बाई क्यू के फॉर्म में तो है और q does not equal to zero, सही है, two x does not equal to zero भी है, क्लियर है। And P Q should be co prime, लेकिन यहाँ पे पी क्यू को प्राइम नहीं है क्योंकि यहाँ पे ये टू देखो डिनोमिनेटर में डिवाइडेड बाई टू एक्स है, टू से वो डिवाइड हो रहा है, टू एक्स मतलब ये डिवाइड कर रहा है, तो यहाँ पे कोई ना कोई HCF आपको निकल रहा है। आप चाहो तो एक्स की वैल्यू फोर लेके चेक कर लो, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन में से टू गया आपको fourteen, fourteen by eight, fourteen by eight में आपको कोई ना कोई HCF मिल जा रहा है, टू मिल रहा है, ठीक है। तो इसलिए ये हमारे एजम्पशन को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, so it's a irrational number. तो आपको यहाँ पे लिखना है this is contradict our fact, this is contradict our fact, so root three plus root five is irrational. Clear है? इस तरीके से हमें करना है। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या है, decimal expansion of rational number can be, uh, of two types. जब भी हम रैशनल से ध्यान, ध्यान दो, हम क्या करें, रैशनल टू डेसिमल कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, रैशनल से डेसिमल कन्वर्ट करते हैं रैशनल नंबर्स को डेसिमल में, तो या तो वो टर्मिनेटिंग होती है या तो वो नॉन टर्मिनेटिंग होती है। सिर्फ दो ही केस होता है, या तो वो टर्मिनेटिंग होगी या तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग।
ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा। अब टर्मिनेटिंग पहले समझ लेते हैं, दो ही केस होगा। जब भी हम रैशनल से डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो टर्मिनेटिंग होगा या तो नॉन टर्मिनेटिंग। अब टर्मिनेटिंग कब कब होता है? जब डिनोमिनेटर क्या हो, डिनोमिनेटर क्या हो, टू है, ऊपर कुछ भी हो, वन टू थ्री कुछ भी हो, अगर डिनोमिनेटर टू हो या टू रेस टू एन हो, मतलब टू का exponent, that means, uh, uh, two raise to three eight one by eight हो, या तो वन बाई फाइव हो, या one by five raise to N हो, या वन बाई टेन हो, या one by ten raise to N हो, या तो टू इंटू फाइव, हम सिर्फ डिनोमिनेटर की बात कर रहे हैं, two raise to N into five raise to M, इस फॉर्म में होगा तो टर्मिनेटिंग होगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आप थ्री बाई टू करके देखो तो क्या मिलेगा, वन पॉइंट फाइव मिलेगा। आप चाहो तो थ्री बाई टेन करके देखो जीरो पॉइंट थ्री मिलेगा, थ्री बाई फाइव करके देखो जीरो पॉइंट सिक्स मिलेगा। कुछ भी टू फाइव टेन का कॉम्बिनेशन किसी भी तरीके से अप्लाई कर दो, टू की पावर डाल दो, टेन की पावर डाल दो, फाइव की पावर डाल दो, वो हमेशा टर्मिनेटिंग होगा। अब टर्मिनेटिंग का मतलब क्या होता है? टर्मिनेटिंग का मतलब होता है आफ्टर द डेसिमल डिजिट्स एक पर्टिकुलर पॉइंट में जाके फिनिश हो जाती है, उसे बोलते हैं टर्मिनेटिंग। अब आता है नॉन टर्मिनेटिंग। तो नॉन टर्मिनेटिंग किसे कहते हैं? जैसे नॉन टर्मिनेटिंग भी दो पार्ट में डिवाइडेड है, ठीक है। एक होता है प्योर रिकरिंग, दूसरा होता है मिक्स्ड रिकरिंग। आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में पढ़ा ही है। प्योर रिकरिंग में जैसे आपका one by three, zero point three bar non terminating and repeating, जो बार बार डिजिट्स रिपीट होती रहती हैं, या तो मिक्स्ड रिकरिंग में वन बाई सिक्स जो कि होता है जीरो पॉइंट वन सिक्स बार, ठीक है। आ, कोई डिजिट रिपीट नहीं होती लेकिन उसके बाद फिर डिजिट्स रिपीट होने लगती हैं, उससे बोलते हैं हम मिक्स्ड रिकरिंग, ठीक है। तो जब भी हम रैशनल से डेसिमल कन्वर्ट करते हैं तो वो टर्मिनेटिंग होगी या तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगी। क्लियर है? अब इसमें क्वेश्चंस किस तरीके से आते हैं, क्वेश्चन क्या है देखो, write the denominator of a rational number in the form of two raise to m into five raise to n. मतलब जो भी डिनोमिनेटर है उसको two raise to m into five raise to n में लिखना है, where m n are positive negative in, uh, non negative integers. Hence write its decimal expansion without actual division. मतलब हमें प्रॉपर डिवीजन नहीं करना है, जैसा हमें बोला जा रहा है ना कि two raise to m into five raise to n में कन्वर्ट करके फिर हमें इसका डिवीजन बताना है। तो देखो जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो क्या करना है, जो भी डिनोमिनेटर है उसका प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल लो। क्या है डिनोमिनेटर? फाइव थाउजेंड। इसका प्राइम फैक्टराइजेशन निकाला तो फाइव में से तो फाइव हमने कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे ये हो जाएगा टू रेस टू थ्री और यहाँ पे हो जाएगा five raise to four. Clear है? अब यहाँ पे चाहो तो प्रॉपर निकाल के देख लो, फाइव थाउजेंड का प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे तो टू रेस टू थ्री और फाइव रेस टू फोर होगा। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि it is the form of, it is the form of two raise, two raise to m into five raise to n. तो यहाँ से हमें पता चल गया here m is equal to three और एन की वैल्यू क्या हो गई, फोर हो गई। क्लियर है? So two five seven divided by five thousand को हम क्या लिखेंगे, two five seven divided by five thousand को हम प्राइम फैक्टराइजेशन में पहले कन्वर्ट कर लेते हैं। क्या था हमारा, two raise to three into five raise to four, हमने ये कर लिया। अब अगर देखो, अगर हम टू रेस टू थ्री में एक और टू का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दे तो टू रेस टू फोर हो जाएगा। तो टू फाइव सेवन को टू से मल्टीप्लाई करो, कितना होगा, फाइव वन फोर, और यहाँ पे हो गया two raise to four five raise to four. इसको और फर्दर लिखा तो हमें क्या मिला, two into five raise to four. इसको और सिंप्लीफाई किया तो क्या मिला, टू फाइव जा ten, ten raise to four, that is your five one four, और वन पे कितने जीरो, फोर जीरो। तो ultimately what is the answer, zero point zero five one four. चार जीरो इसलिए फोर डिजिट से पहले डेसिमल लग गया। तो हमने कहीं पे भी डिवाइड नहीं किया और हमने दिखा दिया कि ये इस तरीके से सिंप्लीफाई और ये टर्मिनेटिंग है। ठीक है, डिवाइड नहीं करना है यहाँ पे, डायरेक्टली इस तरीके से हम बता सकते हैं with the help of this two raise to m into five raise to n जो हमें दिया गया है। और यहाँ पे फाइव थाउजेंड का हमने क्या निकाला है, प्राइम फैक्टराइजेशन निकाला है। तो ठीक है, इस तरीके से सिंप्लीफाई करेंगे। तो यहाँ पे ये चैप्टर खत्म होता है, इसमें हमने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम सेकेंड चैप्टर का quickrevision करेंगे। Thank you.